चाहे आप एक नए करियर के बारे में सोच रहे हैं या सिर्फ एक पार्ट टाइम job करके मनी अर्न करना चाह रहे हैं, बहुत सारी ऑनलाइन कंपनीज है जो transcription job ऑफर कर रही है। सबसे अच्छी बात यहाँ ये है कि आप घर में ही रह के अपने टाइम के अकॉर्डिंग ऑनलाइन job कर सकते हैं। जब तक आपके पास एक लैपटॉप, कंप्यूटर या अच्छी टाइपिंग स्किल है, तब तक कोई भी ऑनलाइन transcription करके रियल मनी जनरेट कर सकता है। आज मैं आपको scribie के बारे में बताऊंगी। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, ये एक ऐसा वेबसाइट है जहां पे आप ऑनलाइन transcription job कर सकते हैं। अब मैं आपको transcription के बारे में बता देती हूँ। तो transcription में बेसिकली आपको ऑडियो वीडियो फाइल को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना होता है। ये मेन काम आपको transcription job में करना होता है। इसके अलावा भी कुछ असाइनमेंट्स होते हैं, लाइक प्रीव्यू करना, प्रूफ रीडिंग। प्रूफ रीडिंग में बेसिकली जो फाइल आपके पास है उस फाइल को चेक करना और अगर कोई मिस्टेक है तो उसे करेक्ट करना होता है। सो ये मेन काम है आपको transcription job में। अब बात करते हैं कौन इसे apply कर सकता है। तो आपकी कोई भी हायर क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ सिर्फ एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो है इंग्लिश। अगर आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है तो आप इस transcription job को बहुत ईजिली कर सकते हैं। बट अगर आपकी इंग्लिश ऑन एन एवरेज ठीक ठाक है या फिर थोड़ी वीक भी है तो भी आप इसे कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी Practice की ज़रूरत पड़ेगी। अदरवाइज़ आप चाहो तो शेयरिंग में भी काम कर सकते हैं। लाइक आप किसी ऐसे इंसान को जानते हैं जो आपके रिलेटिव से या फ्रेंड से और उसकी इंग्लिश बहुत अच्छी है, तो आप उनसे भी काम करवा सकते हैं एंड आप शेयरिंग में काम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप काम कर सकते हो और कुछ टूल्स भी हैं जिन टूल्स की हेल्प लेकर भी आप इस transcription job को कर सकते हैं। सो, ऐसे बहुत सारे फ्री टूल्स आपको मिल जाएंगे जो ऑडियो को टेक्स्ट में कन्वर्ट करता है। और हाँ, ये आपका हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता है, लेकिन स्टिल आप कर सकते हैं। एटलीस्ट सेवेंटी फाइव और एटी परसेंटेज ये एक्यूरेट होते हैं। उसके बाद आप उन टूल्स को यूज़ करने के बाद आप खुद उसे चेक कर सकते हैं या फिर आप ग्रामरली की हेल्प ले सकते हैं। ऐसे और भी टूल्स हैं जो आपके मिस्टेक्स को सही करे, ठीक है। ये जो scribie वेबसाइट है इसमें आपको सबसे पहले टेस्ट देना होता है और टेस्ट से पहले भी आपके पास कुछ Practice सैम्पल्स होते हैं, ठीक है। तो उसे आप Practice करके एंड then आप टेस्ट दे सकते हैं। सो, अगर आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी भी है तो भी आप पहले Practice कर लीजिएगा एंड then आप टेस्ट के लिए apply कीजिएगा, राइट। सो ये जो scribie का टेस्ट है ये थोड़ा सा मीडियम लेवल का होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होता है। एंड uh, यहाँ पे अगर हम Salary की बात करें विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और ये आपको कहीं ना कहीं मोटिवेट भी करेगा, तो आपको एक घंटे की जो ऑडियो या वीडियो फाइल मिलती है अगर उसे आप ट्रांसक्रिप्ट करते हैं तो आपकी Salary five to twenty five dollar हो सकती है। सो डिपेंड करेगा फाइल की कॉस्ट कितनी है एंड अलग अलग असाइनमेंट अगर आप करते हैं तो मंथली बेसिस पे आपको कितनी Salary मिल सकती है वो मैं आगे डिटेल में दिखाऊंगी। सो, अभी इंडिया में एक डॉलर की रेट सेवेंटी थ्री के आसपास है। सो, इससे आप कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ पेपाल अकाउंट आपके पास होना कंपलसरी है क्योंकि बिना पेपाल अकाउंट के आप अकाउंट नहीं क्रिएट कर पाएंगे scribie पे। सो इट्स कंपलसरी और पेपाल अकाउंट के थ्रू ही आपको इंटरनेशनल पेमेंट मिलते हैं। सो, आप scribie पे अकाउंट बनाने से पहले पेपाल अकाउंट को बनाइए और इसके लिए आपको यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे जो बहुत ईजिली आपको पेपाल अकाउंट बनाना सिखा देंगे, ठीक है। तो वहाँ से आप बना के फिर आप scribie पे अकाउंट बनाइए। तो ऐसे ही पार्ट टाइम job के बारे में ज़्यादा जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या क्या गाइडलाइंस है, टर्म्स एंड कंडीशंस है, क्या फॉर्मेट होता है और क्या सैम्पल्स है, ठीक है। सैम्पल्स भी दिए गए हैं, उसे आप देख सकते हैं और Practice सेट भी दिए हैं, ठीक है। तो चलिए अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं। सो सर्च बार में आपको लिखना है scribie और फर्स्ट नंबर पे जो सर्च रिजल्ट मिलेगा उसी पे आपको क्लिक करना है, scribie audio video transcription. So ये मेन वेबसाइट पे हम आ चुके हैं और ये काफ़ी ट्रस्टेड है, इसे आप डिटेल में देख सकते हैं। एंड ये आपका कंप्लीट वेबसाइट है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि अकाउंट कैसे बनाना है। उसके लिए आपको साइन अप करना होगा। एंड जैसे आप साइन अप करोगे यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, एक ट्रांसक्राइबर और एक कस्टमर। तो ट्रांसक्राइबर पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ट्रांसक्राइबर पर क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ इस तरीके का पेज खुल के आएगा। अब यहाँ पे ये कुछ स्टेप्स है, इन स्टेप्स को आपको एक एक करके कंप्लीट करना होगा। एंड फाइनली यहाँ पे आपको टेस्ट लिखा होगा जैसे ही आप apply कर लोगे कम्प्लीटली, ठीक है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो ओवरव्यू में हमने जैसे कि यहाँ पे डिस्कस किया था कि आपकी जो Salary होगी, आपको जितना मिलेगा एक वीडियो का एक घंटे का, वो five to twenty five dollar होगा। तो कुछ चीज़ें यहाँ पे ओवरव्यू में लिखी है, इन सभी को आपको एक एक करके रीड करना है, ठीक है। तो आप बहुत इजीली समझ पाओगे कि ये जो scribie वेबसाइट है किस तरीके से काम करती है, यहाँ पे ट्रांसक्राइबर का जो काम है वो किस तरीके से करना है, आ, ये सारी चीज़ें आपको समझना इंपॉर्टेंट है। क्या रिक्वायरमेंट्स हैं ये भी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो गुड कॉम्प्रिहेंशन ऑफ इंग्लिश, जैसे कि मैंने आपसे कहा इंग्लिश इंपॉर्टेंट है एंड ये बाकी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, तो इन्हें भी आपको अच्छे से रीड करना है। सो transcription प्रोसेस कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले आपका फाइल स्प्लिटिंग होगा, रॉ transcription होगा, review, proof reading and quality check, ठीक है। तो इस तरीके से आपके प्रोसेस को चेक किया जाता है। उसके बाद पेमेंट के बारे में दिया गया है, आपको कितना मिलेगा, ठीक है जी, जो कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। बोनस Referral and affiliate, automated transcript. तो जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि आपके असाइनमेंट आपके काम पे डिपेंड करेगा कि आपकी Salary कितनी होगी। तो अगर आप सिर्फ transcription का काम कर रहे हैं तो आपका जो Salary होगा एक महीने की वो 200 टू 300 डॉलर हो सकती है। अगर आप transcription प्लस रिव्यूज़ कर रहे हैं तो 300 डॉलर टू 500 डॉलर हो सकता है। एंड अगर आप transcription, reviews and proof reading तीनों ही कर रहे हैं तो 500 टू 700 डॉलर हो सकता है, डिपेंडिंग आप कौन सा, कौन कौन सा काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये है। और बाकी नेक्स्ट हम नेक्स्ट स्टेज पे चलते हैं। सो गाइडलाइंस में भी आपके कुछ गाइडलाइंस है कि किस तरीके से आपको ट्रांसक्रिप्ट करना है, उसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या-क्या चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पे है। और उसके बाद एडिशनल नोट्स है, इनको अगर आप लिटरली करना चाह रहे हो इस job को तो इन सभी को आपको रीड करना होगा ताकि आप इसके फॉर्मेट को, इसके स्टाइल को अच्छे से समझ पाओ, जो कि आपके काम को बहुत ईजी कर देगा, ठीक है। तो अगर आप इसके फॉर्मेट के बेसिस पे काम करते हो तो डेफिनेटली आप अच्छा अर्निंग कर पाएंगे। नेक्स्ट सैम्पल दिया गया है। अब यहाँ पे ये जो है ये ऑडियो है और इसे आप सुन के ये यहाँ पे नीचे टेक्स्ट ऑलरेडी दिया गया है। तो बेसिकली ये सैम्पल है आपके पास कि किस तरीके से आपको काम करना है, ठीक है। तो इसे आप सुन लीजिएगा और बाकी जिस तरीके से बोला जा रहा है और किस तरीके से लिखा जा रहा है यहाँ पे, ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट है टर्म्स, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, उसे आप देख सकते हैं, राइट। और फिर नेक्स्ट जो है वो है एफ एन क्यू, आपके जो भी डाउट्स हैं वो यहाँ से आप क्लियर कर सकते हैं। Next one is practice. So finally आप अगर तैयार हो इस transcription job के लिए तो आप Practice कर सकते हैं टेस्ट से पहले, बट टेस्ट से भी पहले आपको apply करना होता है और apply करने का क्या प्रोसेस है वो मैं आपको बताऊंगी। और यहाँ पे आपके कुछ फाइल्स हैं, इन फाइल्स को सुन के आप Practice कर सकते हैं, ठीक है। तो ये फाइल आपके लिए सिर्फ Practice के लिए दिया गया है, बाकी इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। सो, चलिए हम apply करके देखते हैं किस तरीके से apply करना है। Apply के लिए आपको सबसे पहले apply पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे Login करना है विद पेपाल। तो अगर आपके पास पेपाल अकाउंट है तो यहाँ से डायरेक्टली आप Login कर सकते हैं। तो Login विद पेपाल पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले पेपाल अकाउंट एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको पासवर्ड देना है और उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। तो अगर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है तो आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा और उसके बाद टेस्ट के लिए आपको खुद ही इनविटेशन मिलेगा। तो E-MAIL पे आपको इनविटेशन लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जब आपको इनविटेशन लिंक मिलेगा उसके बाद ही आप टेस्ट दे सकते हैं। टेस्ट देने के बाद वो ऑटोमेटिकली आपको सेलेक्ट कर लेते हैं एंड then आप उस job के लिए आगे प्रोसीड कर सकते हैं। सो, आज के लिए बस इतना ही। फर्दर वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हैं एंड आप चाहो तो इस वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं। So thank you so much and take care.